अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज Chinese language course complete in Urdu के लेक्चर नंबर थर्टी तीस के साथ हाजिर हूँ। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इस वीडियो में पहला वर्ड है हमारे पास ता। ता को हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ता का मतलब हम, हमने पहले पढ़ा था बिग, और इसका मत, और इसको हमने यूज किया था ताशोए यूनिवर्सिटी के अंदर। तो ता का एक और मतलब है हिट करना, मारना, बीट बीट करना, मारना, ठीक है। ता मतलब कि थप्पड़ थप्पड़ मार देना, ये वाला मारना, किल करना नहीं, सिर्फ मारना। ता वतानी I will beat you, मैं तुम्हें मारूंगा। वेशम्मा नितावा, आप मुझे क्यों मार रहे हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास तुआ। तुआ का मतलब होता है how much, लेकिन आप तुआ को सिंगल यूज नहीं करेंगे करेंगे कहीं पे, लेकिन आपको जस्ट बता रहा हूं कि इसका मतलब how much होता है, लेकिन ये ऐसे डायरेक्ट आप इसको तुआ नहीं यूज कर देंगे। अभी मैं आपको यहाँ पे क्यों सिखाने वाला हूं तुआ, तुआ क्यों बता रहा हूं। तुआ को हम यूज करने वाले हैं एज पूछने के लिए, ठीक है। अगर आप किसी से एज पूछना चाहते हैं तो आप कैसे पूछेंगे वो अभी हम देखते हैं। उसका दोस्तों तरीका है कि आपने बोलना है नी तुआ ताला, तुआ how much, ता हिट करना या बिग, ला, और जिसकी एज पूछनी है उसको स्टार्ट में लगा देना है। अभी आप पूछ रहे हैं नेक्स्ट पर्सन की जो आपके सामने खड़ा है, नी तुआ ताला how old are you, आपकी उम्र कितनी है। नी तुआ ताला, नी की जगह आप लगा सकते हैं था तुआ ताला, उसकी उम्र कितनी है। नीदा पापा तुआ ताला, आपके अब्बू की उम्र कितनी है, ठीक है। एक और हमारे पास दोस्तों वर्ड है सुई, एस यू आई सुई। सुई का मतलब होता है ईयर्स ऑफ एज, ठीक है। अब दोस्तों एज पूछने का एक और तरीका भी है, वो है नी ची सुईला, नी ची सुईला। अब नी की जगह आपने कोई भी बंदा लगा देना है जिसकी आप उम्र पूछना चाह रहे हैं, और ची सुईला, ची how many, सुईला years of age, ठीक है। ये एक वैसे मैं आपको इसका मतलब बता रहा हूं, लेकिन पूरा एक ये सेंटेंस है तो आपने इसको इसी तरीके से बोलना है, बस स्टार्ट में जिसकी एज पूछनी है वो। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि नी तुआ ताला का मतलब भी वही है और नी ची सुईला का मतलब भी वही है, लेकिन दोस्तों बता दूं कि इन दोनों में जस्ट इतना सा फर्क है, मतलब दोनों का सेम है, लेकिन हम क्या करते हैं, चाइनीज क्या करते हैं, जो ये है नी तुआ ताला, ये जो बड़ी उम्र के लोग होते हैं उनसे जब उन्होंने एज पूछनी होती है उसके लिए वो ज्यादातर ये यूज करते हैं नी तुआ ताला। जब किसी छोटे से उम्र पूछनी हो, यंग बंदे से, बच्चे से, किसी से उम्र पूछनी हो तो उसके लिए वो नी ची सुईला, मतलब ची सुईला को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अगर आप दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर दें वो समझ जाएंगे, ठीक है।
अब ये क्वेश्चन तो कर दिया कि आपकी उम्र कितनी है, तो इसका आंसर भी तो कोई होगा ना, आंसर कैसे देना है। तो दोस्तों अगर आप नी तुआ ताला कहते हैं या नी ची सुइला कहते हैं तो दोनों का दोनों के लिए आंसर आपने सेम तरीके से देना है। वो तरीका क्या है, वो ये है, आपने कहना है जी वाह मेरी शिर है अरशिर। अरशिर की जगह आपकी जितनी भी उम्र है, फॉर एग्जांपल अभी हम ये एग्जांपल देखते हैं, वाशिर अरशिर सुइला, मैं बीस साल का हूं। अरशिर होता है बीस। वाशिर अरशिर सुइला, चाहे आप तुआ ताला से पूछें या ची सुइला से पूछें, जिस तरह मर्जी क्वेश्चन पूछें जवाब सुइला में ही देंगे आप। वाशिर अरशिर सुइला, ये देखें वाशिर शिरलियू सुइला, मेरी उम्र सोलह साल है। यहां पे आपने एज बतानी है, जब शिरलियू लिखा हुआ है यहाँ पे आपकी जितनी भी एज होगी, सुइला वैसे सेम आएगा और शिर भी सेम आएगा। यहाँ पे आपने जिस बंदे की एज बता रहे हैं, वाह मेरी है, मेरे पापा की होगी तो वादा पापा, उसकी होगी तो था, ठीक है, था शिर शिरलियू सुइला। मैं फिर से बता दूं, तुआ ताला के साथ क्वेश्चन पूछा जाए या ची सुइला के साथ क्वेश्चन पूछा जाए, जवाब सुइला में ही देना है, ठीक है। वाशिर वुशिर अरसुइला, मेरी उम्र बावन साल है, fifty two years of age. अब ये इससे क्वेश्चन पूछता है जी नी तुआ ताला आपकी उम्र कितनी है, वो कहता है वाशिर अरशिर सुइला, मैं बीस साल का हूं। नी तुआ ताला आपकी उम्र कितनी है, ये कहता है वाशिर ल्यूशिर सुइला, मेरी उम्र सोलह साल है। ये कहता है जी नी ची सुइला आपकी उम्र कितनी है, वो कहता है वाशिर शिर सुइला, मेरी उम्र दस साल है। ये कहता है जी नी ची सुइला आपकी उम्र कितनी है, वो कहता है वाशिर पाशिर सुइला, मेरी उम्र अस्सी साल है। तो देखा दोस्तों, आज की वीडियो में जो हमारा मेन जो टॉपिक था वो था एज पूछने के लिहाज से कि आपने एज कैसे पूछनी है और फिर उसको आंसर कैसे देना है। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ आई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछें कमेंट में, और इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा ताकि आपको मज़ीद वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और क्योंकि ये एक सीरीज़ है और मैं कुछ वक्त के बाद वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम की शॉर्टेज है, तो उम्मीद है आपको वीडियोस पसंद भी आ रही होंगी और आप इनको शेयर लाजमी करिएगा व्हाट्सएप के ऊपर, फेसबुक के ऊपर। तो आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि आपके जो दोस्त हैं जिनके पास कोई अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है सीखने के लिए, वो इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।